Hello everyone, welcome to my channel. My name is Shweta Sharma and today in this video we will be discussing about what instrument you have to purchase in your BDS first year. BDS first year में जब भी हम एडमिशन लेते हैं उसमें हमें एक लिस्ट प्रोवाइड की जाती है, उसमें नेसेसरी एंड अननेसेसरी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, तो इसलिए मैंने एक प्रॉपर लिस्ट बनाई है। ये आपको डेफिनेटली परचेज़ करने हैं। उसके अलावा कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट भी होते हैं वो जो आप नहीं भी करेंगे तो भी that will be fine, alright. उसके अलावा फ़र्स्ट ईयर में क्या-क्या करना होता है, कौन-कौन सी बुक्स लेके आनी होती हैं, क्लिनिक्स में क्या-क्या काम करना होता है और एग्ज़ाम्स के लिए कैसे-कैसे पढ़ना है, उन सभी के लिए मैंने bds 1st year पे एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। तो यहाँ पे एक बार इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं वो आप चेक कर लीजिए। सबसे पहले आपको एक मैकिंटोश लेके आने होते हैं। इसका यूज़ होता है जब भी आप डेंटल एनाटॉमी की लैब में आप कार्विंग करेंगे और या फिर प्रोस्थो में आप अपना क्लिनिकल वर्क करेंगे तो उसके लिए आपको पहले मैकिंटोश बिछानी होती है। उसके अलावा लैक्रोन कार्वर, कार्वर आपको वही है कार्विंग के लिए यूज़ होता है। उसके अलावा वैक्स ब्लॉक्स, ये वैक्स ब्लॉक्स एटलीस्ट आप दो बॉक्सेस ले आइए। वैक्स का आपका कलर वाइट होना चाहिए। फ़र्स्ट ईयर में आपको परमानेंट टीथ बनाने होते हैं और फाइनल ईयर में आपको पीडोडोंटिक्स में आपको डेसिडियस टीथ बनाने होते हैं, यानी कि प्राइमरी टीथ। ऑलराइट। उसके अलावा एक मेजरिंग स्केल, मेटेलिक स्केल लेके आए। उसके अलावा डिवाइडर आपको चाहिए होता है। ये दो तीन जो चीज़ें हैं लाइक स्केल हो गया, डिवाइडर हो गया, ये आपको स्टेशनरी की शॉप पे मिलेंगे। उसके अलावा जो ये वैक्स ब्लॉक है, लेक्रोन कार्वर होता है, मैकिंटोश शीट है, ये आपको एक प्रॉपर जगह से लेके आने पड़ेंगे। डेंटल मार्केट्स होते हैं लाइक चांदनी चौक हो गई, यहाँ पे आपको बल्क में, अ, पूरा सामान मिल जाएगा, सभी इंस्ट्रूमेंट वगैरह आपको बल्क में मिल जाएंगे। उसके अलावा एक सिल्क क्लोथ चाहिए होता है जब आप टीथ की कार्विंग करते हैं
ताकि उस पर अच्छे से शाइनिंग आए।
उसके लिए हम सिल्क क्लोथ लेते हैं। अब वो आप जनरली हमारा स्पेक्स का जो होल्डर होता है उसमें क्लोथ होता है, उसको आप वैसे यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा स्टेशनरी में आपको एक eraser, sharpener, lead pencil and compass, ये चार चीज़ें तो होनी ही होनी चाहिए, क्योंकि आपको ओरल हिस्टोलॉजी की जब आप डायग्राम्स बनाते हैं अपनी फाइल में तो उससे आप कंपास से सर्कल बनाते हैं। उसके अलावा ये चीज़ें आगे भी आपके काम आती ही रहेंगी। उसके अलावा इंस्ट्रूमेंट शार्पनिंग स्टोन, ये बेसिकली, अ, जैसे हमारा कार्वर हो गया, हमारे जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनको शार्प करने के लिए यूज़ होता है। और जो ये शार्पनिंग स्टोन होता है ये अरकांसस स्टोन भी हम इसको कहते हैं।
उसके अलावा सर्जिकल ग्लव्स का एक packet and face mask. Face mask तो खैर आजकल बहुत कॉमन है, ये तो वैसे भी होना ही चाहिए। उसके अलावा फोर्सेप्स आप लेके आते हैं, एक ब्लंट वाली होती है और एक pointed. Scalpel and surgical blade. Surgical blade में हमारे ब्लेड नंबर 12 एंड 15, ये फोर फोर आप लेके आ सकते हैं। प्रोस्थोडोंटिक्स में इनका ज़्यादातर यूज़ होता है। उसके अलावा ओरल सर्जरी में भी होता है जो फाइनल ईयर में आएगा। और सर्जरी में भी वैसे हमको पढ़ना होता है कि हमें स्टेब इंसिजन करना है या फिर नॉर्मल इंसिजन करना है, तो उसमें कैसे कैसे ब्लेड होते हैं, क्या क्या नंबर होते हैं। पर फिलहाल आपको प्रोस्थोडोंटिक्स के हिसाब से 12 और 15 नंबर के चार चार ब्लेड लेके आने हैं। उसके बाद प्रोस्थोडोंटिक्स में स्पेशली आपको एक्राइलिक ट्रिमिंग बर लेके आने हैं। इससे हम क्या करते हैं, कंप्लीट डेंचर हो गया, उनको हम ट्रिमिंग करते हैं उनकी थोड़ी थोड़ी। और उसी के साथ स्टोन के भी आते हैं, स्ट्रेट शेप में आते हैं, टेपर्ड शेप में आते हैं। ये दो शेप के आप एक एक बर लेके आएँ। उसके अलावा एक्राइलिक फिनिशिंग बर्स, फिनिशिंग के लिए यूज़ होते हैं, एक मेटल का, कार्बाइड का और एक स्टोन का। अब आते हैं ब्लो टॉर्च। ब्लो टॉर्च एक लेके आनी है, एक ब्रश लेके आनी है, पेंटिंग ब्रश जो होती है लिक्विड पेंट्स के लिए एक ब्रश लेके आनी है, और एक पेंटिंग की आपको किट लेके आनी है जिसमें पाँच या दस जितने भी कलर्स होते हैं वो लेके आनी है। उसके अलावा बीपी हैंडल, जो हमने अभी ब्लेड्स की बात करी ट्वेल्व और फिफ्टीन नंबर के, उनको फिट करने के लिए बीपी हैंडल भी तो होना चाहिए ना, तो बीपी हैंडल थ्री और फोर नंबर के एक एक या दो दो आप लेके आ सकते हैं। उसके बाद सीमेंट स्पैचुला होता है स्टील का, एक लेके आना है, एक चिप ब्लोअर लेके आना है, एक डिप एंड डिश लेके आनी है। उसके अलावा गोज पीस जो होता है वो आपकी जो कॉलेज की फार्मेसी होगी उससे भी ले सकते हैं। एक ग्लास प्लेट आएगी, एक ग्लास स्लैब आएगी, ये दोनों अलग अलग होते हैं, प्रोस्थोडोंटिक्स में आपके काम आएंगे। एक हॉट प्लेट होती है, किडनी ट्रे एक ही ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। उसके अलावा मेटल डाइज, मेटल डाइज में मेटल के एक मैक्सिलरी और एक मैंडिबुलर एक एक डाइज मिलते हैं। ये आप नहीं भी लेके आए ऐसा कोई इशू नहीं है, आप अपने फ्रेंड से बोरो भी कर सकते हैं, या फिर ये मेटल डाइज आप सभी तीन चार फ्रेंड मिलके भी लेके आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये बाद में पड़े ही रहने वाले हैं, इनका कोई यूज़ नहीं होता है। उसके अलावा माउथ मिरर दो, उसके अलावा ऑर्थोडोंटिक प्लायर यूनिवर्सल वाला, इसका फ़िलहाल तो कोई यूज़ नहीं है, ये फाइनल ईयर में या फिर थर्ड ईयर में ऑर्थो में आता है, पर यहाँ पे ये क्यों मंगवाया जाता है, प्रोस्थोडोंटिक्स में जब आप इम्प्रेशन लेते हो, जो इम्प्रेशन ट्रे होती है वो कई बार फोल्ड करनी पड़ जाती है, तो उसको ठीक करने के लिए ऑर्थो प्लायर अभी ले सकते हैं और वो थर्ड ईयर में फिर आपका डायरेक्ट काम आ जाएगा। उसके अलावा प्लास्टर नाइफ की आपको ऐसा कोई ज़रूरत है नहीं, प्लास्टर स्पैचुला लेके आइए, एक स्ट्रेट होता है और एक कार्व होता है। उसके अलावा एक एजेड स्पैचुला लेना है, then porcelain cup with lid acrylic mixing jar. ये प्रोस्थोडोंटिक्स में आपके सेकेंड ईयर में ही काम आएगा वैसे तो, पर आप अभी जब इकट्ठा सामान लेके आ रहे हैं तो अभी लेके आ सकते हैं।
ये आप किसी नॉर्मल मार्केट से भी ले सकते हैं, वहाँ पे तो शायद नहीं मिलेगा। उसके अलावा रबर बाउल, दो आपको लार्ज लेने हैं और दो लेने हैं स्मॉल, और स्मॉल में एक हार्ड होना चाहिए, एक सॉफ्ट होना चाहिए। कलर आप देख सकते हैं। उसके अलावा सैंड पेपर, सैंड पेपर आपको किसी भी हार्डवेयर की शॉप पे मिल जाएगा, वो बेसिकली फिनिशिंग के लिए यूज़ किया जाता है प्रोस्थोडोंटिक्स में ही। उसके अलावा सीजर्स, एक स्ट्रेट सीजर होती है, एक कर्व्ड होती है, ये एक एक लेके आनी है। उसके अलावा स्पिरिट लैंप लेके आना है। उसके अलावा एक रेक्टेंगुलर स्टील की ट्रे आती है, ये वाली। अब आते हैं प्रोस्थोडोंटिक्स में जो हम इम्प्रेशन लेने के लिए मेटल ट्रेज लेते हैं, उनके यहाँ पे आपको लिस्ट दी है परफोरेटेड एंड नॉन परफोरेटेड। ये दो तरह की मेटल इम्प्रेशन ट्रेज होती हैं, ये आपको लेके आनी है। इन्हें हम कहते हैं perforated dentulous stock metal trays. इसमें 0, 1, 2, 3, 4 ये पांचों नंबर के एक फुल सेट आता है, वो लेना है। और ई डेंचुलस में ये परफोरेटेड जो था वो डेंचुलस का था, अब नॉन परफोरेटेड है वो ई डेंचुलस के लिए होता है, यानी कि जिनमें एक भी दांत प्रेजेंट नहीं होता है। ये स्टॉक ट्रे भी आपको इनका भी एक फुल सेट लेना है, अपर एंड लोअर दोनों का। अब वैक्स नाइफ आपको लेना है, ये सभी आपको प्रोस्थोडोंटिक्स में यूज़ होते हैं। Wax knife and wax spatula, ये दो दो ले लीजिए, एक एक तो आप गुम ही कर देते हैं। उसके अलावा hematoxylin and eosin pencils, oral histology में जब भी आप डायग्राम्स बनाते हैं उसमें आपकी haematoxylin and eosin pencils use होती हैं और ये अच्छी क्वालिटी के लेना, उससे अच्छे डायग्राम्स बनते हैं। और उसके अलावा एक आर्टिकुलेटर, एक आर्टिकुलेटर वैसे आप सेकेंड ईयर में भी लेके आना है, या तो दो अभी ले आए या फिर फ़िलहाल एक ही ले आए, एक आप बाद में भी लेके आ सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम है नहीं।
उसके अलावा अगर कोई भी डाउट हो आपके मन में, लाइक ये इंस्ट्रूमेंट लेके आना है या नहीं लेके आना है, ये क्या होता है, या फिर आपको कोई भी इससे रिलेटेड अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताएं।
So yes, this is all about today's video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक करना, उसी के साथ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको सही से मिले। Thank you and be happy.